सो हे गाइस, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको demon slayer के सीजन 3 का जो लास्ट एपिसोड है, एपिसोड नंबर 11, जो कि संडे को कल रिलीज़ होने वाला है, वो पूरा का पूरा आज मैं आपको मांगा से एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि उस एपिसोड के अंदर आखिरकार होता क्या है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को जो है हम फटाक से शुरू कर देते हैं। तो लास्ट एपिसोड के अंदर दिखाया जाता है कि जो गैन्या होता है वो एक पेड़ को उखाड़ करके जो डीमन का लास्ट पार्ट होता है उसके ऊपर फेंक देता है। देन उस पेड़ से उस डीमन को कुछ भी नहीं होता है। एंड then निजुको भी उस डीमन पर एक अटैक करने के लिए पीछे से कूद जाती है। उसके बाद जो डीमन होता है वो उस वाले अटैक से भी बच जाता है। उसके बाद गैना बोलता है कि इसकी स्पीड जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ है, मैं इसकी स्पीड की बराबरी नहीं कर पाऊँगा। तानजीरो भी उस डीमन का पीछा कर रहा होता है। एंड then Tanjiro उसकी स्पीड को देख करके बोलता है कि ये स्पीड तो कुछ ज़्यादा ही तेज़ है, ये बहुत देर से भागता जा रहा है, ये थक ही नहीं रहा है। मुझे लगता है कि ये भागता ही रहेगा ज़िंदगी भर और ये कभी थकेगा ही नहीं। उसके बाद तानजीरो बोलता है कि मैं इस डीमन को कभी भी जीतने नहीं दूंगा, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। उसके बाद तानजीरो सोचता है कि थंडर ब्रीथिंग हमें अपने पैरों पर फोकस करने में मदद करती है। उसके बाद तानजीरो बोलता है कि मैं अभी और नहीं भाग सकता, और अगर मेरे लेफ्ट पैर पर नहीं लगी होती तो मैं और भाग सकता था। उसके बाद तानजीरो को ज़ेनित्सु की कही हुई एक बात याद आती है कि तुम अपनी मसल्स पर कंट्रोल करके अपने पैरों पर फोकस कर सकते हो, जो कि इसके दादाजी ने उससे कहा था। अपनी सारी ताकत अपने पैरों पर लगा दो। उसके बाद अपनी मसल के हर फाइबर पर एयर पंप होने दो, अपने सारे ब्लड वेसल्स पर। उसके बाद तानजीरो की स्पीड बहुत ज़्यादा तेज हो जाती है और वह लाइटनिंग की स्पीड से हनतानगु के पास अटैक करने के लिए पहुंच जाता है। गैन्या, निजुको और हंटानगु तीनों के तीनों बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं और तानजीरो एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल अटैक हंटानगु पे कर देता है और बोलता है कि मैं इस टाइम इसे नहीं जाने दूंगा, मैं अपनी सारी ताकत इस पर लगा दूंगा। उसके बाद अचानक से हंटानगु बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है एंड तानजीरो को गला पकड़ लेता है और उसे बोलता है कि मुझे परेशान करना बंद करो। उसके बाद गैन्या पीछे से आकर तानजीरो की मदद करने की कोशिश करता है, लेकिन गैन्या उसे नहीं छुड़ा पाता है क्योंकि हैंटेंगु ने बहुत ज़्यादा जोर से तानजीरो का गला दबा रखा था। उसके बाद निजुको पीछे से आकर के अपने ब्लड डीमन आर्ट का यूज़ करके हैंटेंगु पर अटैक कर देती है, जिससे हैंटेंगु बहुत ज़्यादा कमज़ोर पड़ जाता है और गैन्या उसके दोनों को दोनों हाथों को उखाड़ लेता है। निजुको हैंटेंगु पर अटैक करते करते पहाड़ से थोड़ा सा नीचे गिर जाती है। उन दोनों के पीछे से तानजीरो भी नीचे चला जाता है और गैन्या ऊपर से देखता देखता घबरा जाता है कि उन दोनों को कुछ हो तो नहीं गया। उसके बाद नीचे का सीन दिखाया जाता है जिसमें तानजीरो और निजुको दोनों को दोनों घायल पड़े होते हैं। उसके बाद हैंटेंगु बोलता है कि मुझे थोड़ी सी पावर चाहिए, मैं बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ, मुझे थोड़ा सा मांस खाना पड़ेगा, मेरी कमजोरी एक बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। हैंटेंगु के गले में तानजीरो की स्वॉर्ड फंसी हुई थी। हैंटेंगु वहां से बचने की कोशिश कर रहा होता है जब तक तानजीरो से पीछे से बोलता है कि तुम नर्क में जाने वाले हो, मैं तुम्हें इस बार भागने नहीं दूंगा, मैं तुम्हारा सर अलग कर दूंगा। लेकिन तानजीरो वहां से खड़े होने में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहा होता है, निजुको भी स्ट्रगल कर रही होती है। उसके बाद विलेज के कोई दो बंदे होते हैं जो कि वहां से गुजर रहे होते हैं और वो उन्हें दिख जाते हैं। उन दोनों विलेजर्स के पास बहुत सारी तलवारें होती हैं। उसके बाद तानजीरो दोबारा से अटैक करने के लिए खड़ा होता है और हानतेंगु सोचता सोचता भागता है कि मुझे यहाँ से जल्द से जल्द भागना होगा, इससे पहले मैं मारा जाऊँ। उसके बाद ऊपर खड़े दोनों विलेजर्स में से एक विलेजर एक स्वॉर्ड तानजीरो की मदद करने के लिए नीचे फेंक देता है और एक विलेजर बोलता है कि इस स्वॉर्ड को जल्दी से उठाओ।
तभी उन दोनों विलेजर्स के साथ म्यूचिरो भी वहाँ पर होता है और वो भी बोलता है जल्दी से इसे ख़त्म कर दो। उसके बाद तानजीरो उन तीनों को शुक्रिया कहता है। तानजीरो जो हानटेंगू तक पहुंच जाता है एक सन ब्रीथिंग का यूज़ करता है, हिनोकामी कागुरा का यूज़ करता है हंटेंगू के ऊपर। वो इतना खतरनाक अटैक हंटेंगू के ऊपर करता है कि हंटेंगू की सर जो है वो पूरा अलग हो जाता है। वहाँ पर ऐसा लगता है कि हानटेंगू मर चुका है। तभी सुबह हो जाती है और तानजीरो नेज़ुको के पास जाकर बोलता है कि तुम्हें जल्दी से जल्द छाव में जाकर छुपना होगा। हानटेंगू जो होता है वो अभी भी मरा नहीं होता है, तो दो विलेजर्स होते हैं उनके पीछे भागने लगता है। तानजीरो और नेज़ुको भी डर जाते हैं कि ये बिना मुन्नी के जिंदा कैसे है। उसके बाद तानजीरो अचानक से देखता है कि वो जो उसकी मुन्नी सर कटी हुई होती है वो एक अचानक से चार्ज अटैक करने वाला होता है। उसके बाद तानजीरो नेज़ुको से बोलता है कि हमें जल्दी से जल्द कुछ करना होगा, हमने गड़बड़ कर दी है। उसके बाद तानजीरो देखता है कि जो सूरज है वो थोड़ा सा ही उगा होता है और तानजीरो देखता है कि जो नेज़ुको है वो जलना शुरू हो जाती है। वो नेज़ुको से बोलता है कि जल्द से जल्द अपनी बॉडी को छोटा कर दो और वो सोचता है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि जब सूरज ऊपर आया भी नहीं है और नेज़ुको जलने लगी है। उसके बाद तानजीरो देखता है कि वो जो हानटेंगू था वो कोई चार्ज अटैक नहीं कर रहा था, यानी कि वो पागल बना रहा था और वो अचानक से भाग जाता है। लेकिन तानजीरो सोचता है कि ये कुछ ज़्यादा बुरी बात नहीं है क्योंकि सूरज ऊपर आ चुका है, जितने भी डीमंस है वो अब मरने वाले हैं। उसके बाद तानजीरो डर के मारे सोचता है कि अब मुझे कुछ तो करना होगा, नेज़ुको को बचाना होगा। और देखते ही देखते नेज़ुको की बहुत ज़्यादा बुरी हालत हो जाती है और नेज़ुको लगातार जलने लगती है। उसके बाद तानजीरो को पता था कि अब मुझे कुछ तो करना होगा, उसे हानटेंगू को जल्द से जल्द मारना होगा। उसके बाद तानजीरो सोचता है कि हानटेंगू इतना ज़्यादा दूर नहीं भागा है, मुझे अभी भी उसको मारने का एक मौका है। उसके बाद अचानक से तानजीरो को एक स्मेल आती है, हमें उसे पता चल जाता है कि एक और डीमन है। उसके बाद वो उसको सेंस करना शुरू कर देता है, उन्हें पता है एंड उसको पता चलता है कि हानटेंगू का जो दिल है उसके अंदर एक और डीमन है। हानटेंगू उन दोनों तीनों विलेजर्स को पकड़ लेता है। उसके बाद तानजीरो अपनी सन ब्रीथिंग का यूज़ करता है और हानटेंगू पर एक और खतरनाक सा अटैक कर देता है। और वो अटैक इतना ज़्यादा पावरफुल था कि हानटेंगू एक ही बार में मर जाता है। और दोस्तों जो असली हानटेंगू था वो वो बड़ी वाली बॉडी नहीं थी, उस बॉडी के अंदर जो दिल था उसके अंदर असली हानटेंगू बैठा हुआ, जिसको तानजीरो खत्म कर देता है। उसके बाद तानजीरो अचानक से पीछे मुड़कर देखता है तो वो देखता है कि नेज़ुको ठीक होने वाली है, वो ठीक होने लग जाती है। नेज़ुको थोड़ी सी स्माइल करती है, बोलती है मॉर्निंग हो चुकी है। उसके बाद तानजीरो को कुछ समझ में नहीं आता कि आखिर ये हो कैसे गया। और दोस्तों यहाँ पर से हमारा demon slayer का सीजन 3 खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को बड़ा से लाइक कर देना, हमारे चैनल को कर देना सब्सक्राइब। चलिए मिलते हैं अगली किसी वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ में।